Hello students, you're most welcome on my YouTube channel. Today's I am discuss about the GNM entrance. तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के बीच में GNM एंट्रेंस के बारे में। एंट्रेंस का एग्ज़ाम जैसा कि आप लोगों के सामने आया था कि GNM का एंट्रेंस बेसिस पे होगा आपका एग्ज़ाम, जो भी है आपका किसके आधार पे होगा, GNM के एंट्रेंस बेसिस के आधार पे होगा। जैसे कि आप लोगों ने देखा था यहाँ पे देखिए सरकारी रिजल्ट पे जब आप जा रहे थे एडमिशन पोर्टल पे, यहाँ पे आपने देखा था एडमिशन पोर्टल पे GNM का एंट्रेंस जो है ये था आपका, इन्होंने कैंसिल कर दिया है। ठीक है, जो भी था आपका ये आधार पे इन्होंने एंट्रेंस स्टार्ट किया था आपका। देखिए डाउनलोड कैंसिल नोटिस भी उन्होंने दे दिया है कि कैंसिल उन्होंने कर दिया है। ठीक है, ऐसा इन्होंने किया था पहले कि हाँ जैसे एंट्रेंस के आधार पे जो है तो होगा, उसी के आधार पे ही किया जाएगा। इसीलिए अब जो है उन्होंने यहाँ पे सब सीधा सीधा देखिए यहाँ पे बोल दिया है कि उपयुक्त विषयक यहाँ पे देखिए नर्सिंग डिप्लोमा के केंद्रीकृत प्रवेश परीक्षा के संबंध में विषयक संख्या इतना में और जब निकला था उसके बारे में उन्होंने बता रखा है। यह निर्देश हुआ है कि भारतीय उपचर्या के परिषद के पत्रांक संख्या आठ द्वारा इतना नर्सिंग डिप्लोमा पाठ्यक्रम के प्रवेश हेतु जारी की गई समय सारणी में शैक्षणिक सत्र एक अगस्त 2024 से प्रारंभ किया जाना निर्धारित किया गया है। जैसे कि GNM जो भी है आपका क्लासेस स्टार्ट होते हैं एक अगस्त से स्टार्ट हो जाते हैं, जो अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा प्रवेशित दिनांक अट्ठाईस सात को निर्धारित की गई थी, यानी अट्ठाईस आपको जुलाई को एग्ज़ाम कराना था। उक्त प्रवेश परीक्षा कराए जाने के बाद परीक्षा फल निर्गत करने एवं काउंसलिंग संबंधी प्रक्रिया पूर्ण करने में समय लगेगा। उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि अगर हम इसको इतना सब कुछ कराते हैं तो उसमें समय लगेगा, जिसके फलस्वरूप भारतीय उपचर्या परिषद द्वारा निर्धारित समय सारणी के अनुसार शैक्षणिक सत्र एक अगस्त 2024 से प्रारंभ करना संभव नहीं होगा तथा इससे छात्रों की शैक्षणिक सत्र विलंबित होगा। उन्होंने कहा कि अगर लेट होगा तो बच्चों का जो है आपका शैक्षणिक सत्र जो है लेट होगा, इसीलिए जो है उन्होंने इस बार कैंसिल कर दिया। लेकिन अगली बार हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपका ये एंट्रेंस बेसिस ही रहेगा। तो अब की बार बहुत ही बढ़िया मौका है GNM वालों के लिए, एंट्रेंस उन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो जिसको भी अभी भी फ़िलहाल करना है, जो नहीं पढ़ने में कमज़ोर भी थे, हर चीज़ थे, वो डायरेक्ट करा सकते हैं, क्योंकि अब एंट्रेंस होगा, जब जो आप एलिजिबल होंगे वही पढ़ पाएंगे। इसलिए देखिए तीसरे पॉइंट पे देखिए आती है, उक्त को दृष्टिगत रखते हुए संदर्भित पत्र दिनांक तीन सात दो हज़ार चौबीस द्वारा उपलब्ध कराए गए प्रस्ताव पर पुनः विचार के बाद जो है वर्तमान शैक्षणिक सत्र चौबीस से पच्चीस में GNM पाठ्यक्रम एवं प्रवेश एवं काउंसलिंग की प्रक्रिया विगत शैक्षणिक सत्र तेईस चौबीस के ही भांति, जैसे यानी पहले पिछले साल हुआ था उसी की भांति ही आगामी शैक्षणिक सत्र को स्टार्ट किया जाएगा। ठीक है, और या जैसे हाई स्कूल इंटरमीडिएट के आधार पे होता था उसी आधार पर लिया जाएगा। जैसे यानी सेम टू सेम उन्होंने पहले ही किया था वैसे ही यहाँ पे।
कब कौन ने दिया? कुलपति अटल बिहारी वाजपेयी के आधार पे, महानिदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश के आधार पे, कुल सचिव अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विश्वविद्यालय के आधार पे, निजी सचिव मुख्य सचिव मुख्यमंत्री के आधार पे, निजी सचिव मुख्य चिकित्सा शिक्षा विभाग ने ये चीज़ें उन्होंने कहा, ठीक है। यानी कि आपका बहुत ही बढ़िया लक है कि उन्होंने हटा दिया है, तो बहुत ही बढ़िया मौका है दोस्तों। अगर जो GNM में करना चाहते हैं तो अपना कॉलेज खोज करके अपना एडमिशन करा लीजिए, नहीं तो अगली बार से ऐसा हो जाएगा जिसमें आपको कुछ भी आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ठीक, मिलते हैं नए वीडियो के साथ कभी किसी दिन। Thank you.